Kaise हो aap Sab? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। और welcome है आप सभी का आज की इस वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसी crypto की स्ट्रेटजीज के बारे में जो आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारे लोग स्ट्रेटजी बना के नहीं चलते हैं मार्केट के अंदर, और मार्केट में भैया आपकी स्ट्रेटजी खुद की होनी चाहिए। मैं ये भी नहीं कहूँगा कि आप दूसरे की स्ट्रेटजीज फॉलो करो, नहीं, आप कर सकते हो फॉलो, लेकिन आपकी भी खुद की स्ट्रेटजीज होनी चाहिए, क्योंकि फंड्स आपके हैं, पैसा आपका है, आपको Invest करना है, आपको अपने लिए Invest करना है। इसीलिए बोलता हूं कि स्ट्रेटजीज बना के चलिए और हमेशा अपनी मार्केट में रिसर्च भी करते रहिए। तो आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, कोई भी पार्ट मिस मत कीजिएगा, बहुत ज़रूरी है। अगर आप बुल रन की तैयारी कर रहे हैं या बुल रन तक आपका फोकस है कि बुल रन में एक अच्छे रिटर्न्स हमको मिल जाएं, लेकिन वो Return आपको कम से कम पैसे में अगर ज़्यादा Return मिले तो इसमें कोई घाटा नहीं है। लेकिन बहुत सारे लोगों को, मैं आपको रियलिटी बता रहा हूँ, बहुत सारे लोग तो समझ गए, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिनके क्वेश्चंस आते हैं, मीन्स उनके पास पैसा तो है, वो crypto में लगाना तो चाहते हैं, लेकिन उनका क्वेश्चन ये होता है कि किस crypto में पैसा लगाएं कि हमको इतना बढ़िया Return मिल जाए, बढ़िया Return मिल जाए, शॉर्ट टर्म में मिल जाए, है ना। मोस्टली क्वेश्चन होते हैं कि शॉर्ट टर्म में मिल जाए, ठीक है, बुल रन तक मिल सकता है, शॉर्ट टर्म में भी मिल सकता है, लेकिन वो जो फंड्स है उसको एक Strategy की तरह आपको यूज करना पड़ेगा। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, पैसा ले तो आते हैं मार्केट में और लगा देते हैं एक साथ ही, किसी एक कॉइन में डाल दिया इतना, किसी दूसरे कॉइन में डाल दिया इतना, तो इस तरह से जो है बिना सोचे समझे डाल देते हैं, ठीक है। प्राइस आप आगे बढ़ेगा तो आप सेल कर दोगे, आपको प्रॉफिट मिल जाएगा, शॉर्ट टर्म में ही मिल सकता है, क्योंकि जब मार्केट पंप डंप करती है, जिस लेवल से आपने बाय किया है वहां से अगर पंप करेगी तो आपको इजीली प्रॉफिट मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन Strategy बहुत ज़रूरी होती है मार्केट के अंदर। अगर आप बिना स्ट्रेटजीज के चलोगे तो आपको जो प्रॉफिट, जो ज़्यादा प्रॉफिट मिलने के चांसेस हैं वो आप कहीं ना कहीं चूक जाओगे, ठीक है। स्ट्रेटजीज ये है कि मान लो, ठीक है, कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, आप हमेशा अपनी रिसर्च करें, मार्केट बहुत रिस्की है, यहाँ आपको प्रॉफिट भी हो सकता है, लॉस भी हो सकता है, ठीक है। मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूँ, मान लो आपके पास फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का फंड है, ठीक है, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ आपको लगाने हैं मार्केट के अंदर, किसी कॉइन में आपको डालना है। अब वो पचास हजार आप क्या करोगे, या तो एक साथ डाल दोगे एक कॉइन के अंदर, या दो कॉइन में डाल दोगे twenty five thousand, twenty five thousand. लेकिन उस फिफ्टी थाउजेंड को अगर आपके, आपको लेने हैं और भी कॉइन्स, है ना, बहुत सारी कैटेगरीज हैं, बहुत सारे ऐसे पोटेंशियल वाले कॉइन्स हैं। अगर आप मार्केट में काफ़ी टाइम से हो, आपको एक्सपीरियंस होगा, तो आप खुद अपना डिसीजन ले सकते हो। लेकिन सिर्फ दो कॉइन के सहारे तो रह नहीं सकते अगले बुल रन में कि दो कॉइन लेके रख दिए और उसके सहारे यहाँ पे कट जाए, ठीक है, वो बहुत बड़ी गलती होगी। कभी भी दो कॉइन्स के सहारे या एक कॉइन के सहारे मत रहिएगा। बहुत सारे लोग एक ही crypto में पैसा ठोक देते हैं, वो भी बहुत गलत है, क्योंकि आपका फ्यूचर फिर उसी crypto पे डिपेंड हो गया। अगर वो कल को बम्पर Return दे दे तो आपकी यहाँ पे अच्छी Return आपको मिल सकती है, लेकिन अगर नहीं दिया उसने बम्पर Return तो वो बुल रन आपके किसी काम का नहीं होगा, क्योंकि आपने बाकी कॉइन्स खरीदे नहीं। लेकिन अगर आपके पास फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ है, आप उस फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ से SIP कर सकते हो। समझो, मान लो आपको कोई कॉइन्स खरीदने हैं, ठीक है, सबसे बड़ी Strategy ये है कि जब भी आपको कोई कॉइन खरीदना है, आप ये देखो कि वो डिप में है या नहीं है। जब मार्केट करेक्शन लेती है, मार्केट आए, आपको देखो पंप के साथ करेक्शन भी दिखाती है मार्केट। करेक्शन क्यों दिखाती है? करेक्शन होता है एंट्रीज बनाने का। बहुत सारे लोग SIP करते हैं करेक्शन में, जब ऑल्ट कॉइन्स अच्छे खासे डिप के अंदर होते हैं। अब आपको मान लो पचास हज़ार आपके पास हैं फंड्स, आपको लेने हैं ten coins, five five thousand की आप S I P, S I P कर सकते हो, या पांच कॉइन्स आपको लेने हैं तो टेन थाउजेंड की कर सकते हो। अब फिफ्टी थाउजेंड में आप क्या करोगे, एक ही crypto में डाल दोगे या दो में डाल दोगे, प्राइस जो भी चल रहा होगा अगर वो पाँच परसेंट भी ऊपर होगा आप डाल दोगे, ठीक है। लेकिन डिप का फायदा क्या है, स्ट्रेटजीज क्या है, अगर आप डिप में खरीद रहे हो, है ना, आपको क्या करना है, हर महीने आपको SIP करनी है। ये एक ऐसी Strategy है जो आपको बहुत बढ़िया Return दे सकती है। SIP मीन्स जिस भी कॉइन में आपको SIP करनी है, जिस भी कॉइन में को आपको खरीदना है, आपको ये देखना है बस कि वो डिप में है या नहीं है। और जब आपको डिप में कॉइन्स मिलते हैं, जब एक करेक्शन वाला माहौल मार्केट में होता है, है ना, तब आपको ऐसे SIP कर देनी है। चाहे आप फाइव कॉइन्स में कीजिए, टेन कॉइन्स में कीजिए या ट्वेंटी कॉइन्स में कीजिए, क्योंकि फिफ्टी थाउजेंड के आप बहुत पार्ट्स कर, कर सकते हैं, ठीक है, डिपेंड करता है। और वो Strategy आपकी यही होनी चाहिए कि हर महीने अगर आप SIP कर रहे हो, है ना, अगली बार आपके पास जब फंड होगा तब भी आपको यही Strategy अपनानी है कि कॉइन आपको जो लेना है वो डिप में है या नहीं है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, जब पहाड़, पहाड़ पे चढ़ जाते हैं और सीधा वहीं पे बाय कर लेते हैं। कोई कॉइन दस परसेंट पंप कर रहा है, कोई पचास परसेंट कर रहा है, इतना रिस्क ले लेते हैं, वहां पे खरीद लेते हैं, ठीक है, वो वहां से ऊपर जाएगा तो प्रॉफिट मिल जाएगा, लेकिन अगर नहीं गया तो फंस गए वहां पे, ठीक है। अगर कल को नीचे करेक्शन उसने दिखाया तो मौका मिल रहा था यहाँ खरीदने का, लेकिन आपने यहाँ खरीद लिया। इसीलिए बोलते हैं कि हाई लेवल पे खरीदने से पहले आपको मार्केट की समझ होनी चाहिए कि उस कॉइन में आगे क्या हो सकता है, और ये समझ आपको तभी लगेगी जब आप चार्ट्स का एनालिसिस करोगे, ठीक है। तो कहने का मतलब यही है, पैसा आपको एक सही Strategy की तरह यूज करके लगाना है। ये नहीं कि आप किसी भी कॉइन में ठोक रहे हो और किसी भी प्राइस पे ठोक रहे हो, नहीं। जितना आपके डिप के अंदर SIP होंगी, जितनी ज़्यादा आप SIP करना चाहते हो वो आपकी चॉइस है, आपका डिसीजन है, लेकिन जितना डिप में आपकी SIP होंगी, चाहे आप 10 कॉइन खरीदो, 5 कॉइन खरीदो, ठीक है, रिसर्च करके खरीदो। और सबसे बड़ी कोशिश यही कि जब डिस्काउंट मिल रहा है ना, आप शॉपिंग करने जाते हैं, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, कहाँ डिस्काउंट मिल रहा है वहीं से शॉप करते हैं, है ना। अगर कहीं आपको महंगा मिल रहा होगा तो आप बिल्कुल नहीं लोगे, आप डिस्काउंट पे ही लोगे। तो जब डिस्काउंट मिलता है तो क्यों नहीं लेते हो? आप लेते हो मार्केट के अंदर जब प्राइस बढ़ गया है तब आप खरीदने की सोचते हो, नहीं, जब करेक्शन दिखे आपको खुद पहले लिस्ट बनानी पड़ेगी आपको कि आपको कौन सा कॉइन लेना है और इस कॉइन में आपको उसको ट्रैक कीजिए कब उसके अंदर करेक्शन आ रहा है, कब वो डिप में जा रहा है, ठीक है, तब अपनी SIP कीजिए। SIP होती है सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान। आप हर महीने जितनी भी आप करना चाहते हैं, 5000, 10,000, वो आपकी चॉइस है, आपका डिसीजन है। लेकिन जितनी डिप में करोगे उतने बेटर रिटर्न्स मिलेंगे अगले बुल रन में, क्योंकि आपकी सारी SIP डिप के अंदर है, आपने एक, एक भी हाई प्राइस पे नहीं खरीदी है ना। अब डिप डिप होता है, वो चाहे कितना भी हो, ठीक है, 5-10% ऑलरेडी 3 महीने से मार्केट में बहुत सारे कॉइन्स बढ़ चुके हैं जो नीचे रेंग रहे थे। अगर आपने उस टाइम पे SIPs कर रखी हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अब यहाँ पे अभी भी मौका है, अभी भी ज़्यादा डिस्काउंट गया नहीं है, आने वाले टाइम में सारा डिस्काउंट खत्म हो जाएगा जो मार्केट में मिल रहा है। तो अभी भी कोशिश यही कीजिएगा कि SIP कीजिए और डिप के अंदर कीजिए। ये एक सही Strategy है अपने फंड्स को सही जगह काम पे लगाने की। बाकी वीडियो पसंद आया लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा और अपनी रिसर्च ज़रूर से ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।